Hello viewers, welcome to my YouTube channel. Jin viewers ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें। आंवला मार्केट बाजार में आना शुरू हो गया है। ये हल्की हल्की सर्दी के साथ आंवला पेड़ों पर लग जाता है और मार्केट में आ जाता है। तो हम इसका मुरब्बा बना के या और चटनी बना के, मुरब्बा, चटनी और अचार बना के और भी कई तरीकों से इसे स्टोर करके रख सकते हैं। और ये देखिए, ये कैंडी है, ये बच्चों के लिए बहुत फ़ायदा करती है आंवला कैंडी। ये और भी आप आंवले के रस का शरबत भी बना सकते हैं, जैसे ये मैंने बनाया है, इसका रस है और इसमें जूस में पानी डाल के हम इसे शरबत के रूप में भी पी सकते हैं। और इसे कई तरीके से खाया जाता है। और ये आंवला हमें किस किस तरह से लाभ देता है ये मैं आपको बता रही हूँ, किन किन चीज़ों में इसका उपयोग किया जाता है। आंवले की चटनी बनाकर इसको चटनी लौह भस्म के साथ बना करके पीलिया में और एनीमिया में, एनीमिया रोग जो होता है उसमें लाभ देता है। और नंबर 2 है पेट के लिए। पेट में या किसी को पेट खराब रहता है तो उसको आंवले के साथ हर बहेड़ा का चूर्ण खाने से, ये चूर्ण जो बनता है हर बहेड़ा आंवला, इसको त्रिफला चूर्ण भी बोलते हैं, तो इसको खाने से पेट की कब्ज की समस्या दूर होती है। इसको गुनगुने पानी से लेना चाहिए तो आपका पेट साफ रहता है। और यदि आपको दस्त हो गए हैं, मतलब पेट खराब हो गया है, तो आप इसको ठंडे पानी से लीजिए तो आपका पेट सही हो जाता है। इसको लेने के तरीके में ही फर्क है। और गठिया रोग में और जोड़ों के दर्द में, गठिया रोग में लोगों के क्या होता है, दर्द होता है शरीर में, हाथ पैरों में, और ये हल्की ठंडक आ जाती है तो उस समय तो बहुत दिक्कत होती है उनको, तो उन्हें आंवले का चूर्ण खाना चाहिए। इसको गुड़ के साथ खाया जाता है और उसमें गठिया रोग में ये फायदा करता है। और नंबर 3 पर है ये पेट से संबंधित, ये तो हो गया। नंबर 4 पर है हार्ट से संबंधित, हृदय से संबंधित कोई बीमारियां होती हैं तो उनमें ये बहुत फायदा करता है। तो कोलेस्ट्रॉल कम करता है ये, और कोलेस्ट्रॉल कम करने के साथ साथ इसका क्या काम होता है कि ये हमारे हार्ट की जो नसें होती हैं उनको जो सिकुड़ जाती हैं उनको खोलने का काम करता है। तो इसको ज़्यादातर मतलब हरा आंवला खाना चाहिए लोगों को, और रोजाना एक आंवला खाने से आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी। ये हार्ट से संबंधित, ये इससे संकुचित होने से ये रोकता है, हार्ट की रक्तवाहिनी को संकुचित होने से रोकता है, जिससे रक्त का दबाव सामान्य रहता है और हार्ट अटैक की समस्या आपकी नहीं होती है। और नंबर 4-5 पर है, मुंह के छाले में आंवले के पत्ते को चबाना चाहिए और चबाने के बाद उसको थूक दें और कुल्ला नहीं करें तो आपके मुंह के छाले सही हो जाते हैं। इससे आंवले के, चाहे आप कैंडी खाते हो चाहे, इससे फर्क नहीं पड़ रहा है आप किस तरीके से उसको यूज कर रहे हो ज्यादातर, लेकिन जिन चीजों के लिए मतलब पत्ते खाने हैं तो पत्ते ही फायदा करेंगे, आपको कैंडी खाने से फर्क नहीं पड़ेगा। पेट के लिए रोजाना खाने के लिए ये कैंडी और मुरब्बा और हरा आंवला ये सब ठीक है, लेकिन जिस जिस तरीके से जो चीज फायदा करती है उस तरीके से ही लेनी चाहिए। और आंवले को जब दस्त हो जाते हैं तब भी आंवला बहुत फायदा करता है। दस्त में आप उसको आंवले को भून करके दे सकते हैं तो वो फायदा करता है। नंबर 6-7 पर है, बालों को काला करने के लिए आंवले को पीसकर उसका पाउडर बनाया जाता है। तो मेहंदी के साथ में आंवले का पाउडर मिक्स करके और बालों में लगाने से बाल काले होते हैं। और भी तरीका है, जैसे आंवले का रस को आप डायरेक्ट बालों पर भी लगा सकते हैं तो ये रूसी को खत्म करने का काम भी करता है और बालों को काला भी करता है। एक और बेनिफिट है इसका नंबर 8 पर कि चेहरे पे दाग धब्बे जो हो जाते हैं, स्पॉट हो जाते हैं, तो किसी भी मतलब उसका रस निकाल के और फेस पर लगा लीजिए। जिनको एलर्जी है वो ना लगाएं, जिनको नींबू से या फिर खट्टी चीज़ों से एलर्जी है, चेहरे पे सूजन आ जाती है, तो वो लोग ना लगाएं। लेकिन जिनको कोई दिक्कत नहीं है वो इस तरीके से इसके रस को लगा के अपने चेहरे के दाग धब्बे कम कर सकते हैं। और नेक्स्ट है, हिचकी या उल्टी आने पर आंवले के रस को कैसे लेना चाहिए। जैसे किसी को उल्टी आ रही है या हिचकी आ रही है तो कैसे लेना चाहिए। आंवले के रस में आप मिश्री को मिक्स कर दीजिए, तो उसको रस को पिलाने से व्यक्ति के हिचकी भी बंद हो जाती है और यदि उल्टी आ रही है तो उल्टी में भी फायदा मिलता है। तो आंखों के लिए आंवला बहुत फायदा करता है। ये नेक्स्ट नंबर है, आंखों के लिए सबसे ज्यादा फायदा करता है। इससे आंखों की ज्योति बढ़ती है। आंवला खाने से क्या होता है, आंखों की ज्योति बढ़ती है। तो आपको रोजाना एक आंवला जरूर खाना चाहिए। और ये जिनको मोतियाबिंद वाले मरीज होते हैं उनकी भी ज्योति बढ़ जाती है, तो ऑपरेशन की नौबत नहीं आती, उन्हें बहुत ज्यादा फायदा मिलता है। और एक और फायदा है, सबसे जरूरी फायदा, कि सर्दियों में सर्दी खांसी अक्सर लोगों को हो जाती है तो लोग च्यवनप्राश खाते हैं। तो वो च्यवनप्राश में क्या होता है, आंवला होता है, सबसे ज्यादा उसमें आंवला होता है। तो आप यदि आंवले च्यवनप्राश की जगह अपने बच्चों को या घर में उसकी आंवले की चटनी बनाएं और उसमें काला नमक, काली और ये थोड़ा थोड़ा मसाला डाल के, चाट मसाला वगैरह डाल के बच्चों को या बड़ों को खिलाएं तो ये सर्दी खांसी वो च्यवनप्राश का ही काम करेगा और सर्दी खांसी भी से भी बच्चे बचे रहेंगे, बच्चे और बड़े भी बचे रहेंगे। तो I hope आपको ये आंवले के 10 फायदे आपको समझ में आए होंगे। तो आपको यदि मेरे समझाने का तरीका आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।